नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है कंप्यूटर ग्यानकेंद्र चैनल पे और आज का वीडियो कंप्लीट CPCT का बेसिक इंफर्मिशन वीडियो है आज के वीडियो में CPCT के बारे में कंप्लीट जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ कि अभी जो एक्जाम होने वाला है लेटेस्ट वो कब होने वाला है और इसके जितने भी टाइम सेड्यूल है वो मैप होता देता हूँ अभी आपर जानकारी दीगे ये नोटिस आप देख पा रहा है नोटिस में लिखा हुआ है कि आज है 21 जून यह भी है मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ और 21 जून आज है और इस महीने का जो last date है form भरने का वो है 24 जून 24 जून तक आप इसके लिए आवेधन कर सकते हैं ठिक है अब जब आप 24 जून को आवेधन करेंगे ये 24 जून की पहले आवेधन कर लेंगे तो उसका exam कब होगा उसका exam होगा जुलाइ में 12 13 और 14 जुलाइ को चिक तो यह डेट है 12, 13 और 14 जुलाई को इसके एक्जाम होंगे इसी प्रकार से जुलाई में एक्जाम होने का अगस्त में फिर से फॉर्म आएगा सितंबर में इसके 6 सितंबर 8 सितंबर के एक्जाम होंगे सितंबर के बाद अक्टूबर में फिर से इसका फॉर्म आएगा फिर फरवरी में मतलब 2025 में फरवरी में फिर से इसका जो form है registration को वो फिर आता है और फिर March में 14, 15 और 16 March को इसके exam होंगे तो इस प्रकार से अगर देखा जाए तो CPCT का जो exam होता है जो registration होता है वो पूरे साल चलता है हर महीने हर दो महीने के अंदर अंदर आपको इसका जो registration ह है वो भी करने को मिल जाएगा और मुक्त रूप से इसकी exam भी आपको देने को मिल जाएगा लेकिन आपको exam के लिए एकदम हरब आना नहीं है इसलिए क्योंकि पहले तो आपको इसकी तयारी कर लेना है जब आप पूरी तरीके से तयार हो जाएं उसके बाद ही इसका form भर ह क्योंकि इसके form की fees लगती है 600-600 रुपे something लगती है आपने 600 का form तो भर दी है लेकिन आपको आता कुछ नहीं है exam के बारे में अब आपका exam निकल नहीं पाएगा निकल नहीं पाएगा तो आपके वो 600 रुपे विर्थ हो जाएंगे इसलिए पहला काम आपको करना है जो इस सेक्षन होते हैं पहले सेक्षन में होता है mcq ठीक है मतलब multi choice questions होते हैं having 75 questions from specified syllabus ठीक आपके 75 प्रशन होते हैं दूसरा जो भाग होता है वो होता है typing skill assessment जिसमें आपसे English typing करवाई जाती है और Hindi typing करवाई जाती है ठीक है तो दो भागों में आपको exam देना है और दोनों भाग में पास होना आपका जरूरी है मतलब अगर ऐसा नहीं कि अपने mcu अगर clear हो गया आपका typing में रुक गए तो आपका scorecard आपको मिल जाएगा नहीं दोनों आपने जब तक clear नहीं करेंगे तब तक आपका scorecard जनरेटर नहीं होगा ठीक all multiple choice questions होता है cell have four options with one correct option वो तो normal सब को पत दोनों में आपको मिल जाएगा reading compression cell comprise one passage with five mcq questions इसमें आपको reading compression भी आएगा मतलब वो अपने पहले पढ़ते थे कि बहुत एक वाक के पूरा एक paragraph लिखा होता था उसमें से आपको सवाल नीचे पूछ लिए जाते थे तो paragraph को पढ़के सवाल का उत्तर आपको देना है इसक test cell view of two hours दो घंटे का होगा यहने एक सो बीस मिनिट का 75 मिनिट मिलेगा और 75 question section 126 15 मिनिट इंग्लिश टेस्ट 15 मिनिट हिंदी टेस्ट 15 मिनिट फॉर रीडिंग इंस्ट्रक्शन एंड स्विच ओवर बिवीन लेंग्वेज इन टाइपिंग टेस्ट यह कुल मिला के आपका रहेगा duration 120 मिनिट का टोटल टाइम जिसमें से 75 मिनिट एंसी क्यू सॉल्व करने के लिए 15 मिनिट इंग्लिश 15 मिनिट हिंदी और 15 मिनिट जो भी आपका बीच में जब आप हिंदी से इंग्लिश में स्विच करोगे तब कुछ समय लगेगा उसके लिए 15 मिनिट रखा गया तो ओवर ओल यह रहेगा पूरा इसका टेस्ट का डिवरेशन और सीपीशीटी का जो पीपर होता उसका पैटर्ण अब इसमें पढ़ना क्या है सिलेवस क्या है तो सिलेवस में सबसे पहले आप उपर की तरह आओगे तो सबसे पहली चीज तो भाईज आप कंप्यूटर से रेलेटेड ही है CPCT क्योंकि कंप्यूटर से रेलेटेड है तो इसमें CPCT में सबसे पहला सिलेवस यही आता है awareness about different aspects regarding computer hardware such as generation and types of computer printers, input, output, device, hardware component such as central processing unit ठीक है तो मतलब पूरा starting में आप देखोगे यहाँ पर 1.1, 1.2 यह सब computer का है 2.0 में भी देखोगे तो basic computer operations से related आता है ठीक है तीसरे में आ जाओ इसमें भी words related है देखो word है numeric scale है, number digit है, internet से related आ जाता है चौथे में आ जाता है reading compression, reading compression में आपको अपनी थोड़ीची English और Hindi अच्छी रखनी है इससे क्या होगा वहीं पर paragraph आएगा उसको पढ़ना उससे related answer देना है इसके बाद जो एक आता है math and reasoning aptitude तो इसमें यह भी पूछा जाएगा math and reasoning aptitude भी आप कर रहेगा जिसमें आपका ratio, proportion, time, work, distance यह वाला जो competition exam में पूछा जाता है वो सब 20 के अंदर रहेगा इसके अलावा general awareness रहेगा तो last का जो पांचवा point है यह math and reasoning वाला और छटवा है general awareness वाला इनकी तयारी भी आपको करना है computer के और typing के साथ-साथ ठीक है तो यह तो हो गया complete से लेवस अब अगर आप यहां पर देगे cpct का form कैसे बरना उसके बारे में भी मैं आपको तोड़ा सा बता दे तो यह इसके official website है cpct की यहां पर जैसे आपको form भरना है register now बटन दिए इस पर click करेंगे यहां पर जाने के बाद आपको यहां पर अपनी जानकारी भर देना फर्म बरना बहुत असान है जो जो पूछ रहा है आपके हिसाब से वह सारी जानकारी आपको यहां पर भर देना है नाप पूछ रहा है father ने पूछ रहा है mother ने पूछ रहा है, gender पूछ रहा है, date of birth, mobile नंबर, email ID, 10 वी का क्या roll नंबर था, 12 वी का क्या roll नंबर था, उसके बाद क्या आपने पॉलिटेकनिक डिप्लोमा किया है हां या नहीं कर देंगे जन्रेट ओटीपी करेंगे मुबाइल पर ओटीपी जाएगा पॉटो साइनी सब अफलोड करना पड़ेगा और आसानी से आप फॉर्म बर पाऊगे अब फॉर्म बरने के बाद इसकी तैयारी भ देंगे हम आपको दूसरा कंप्यूटर रिलेटेड जो ऑबजेक्ट हैं उनकी भी हम आपकी तैयारी करवाएंगे यहां पर मैंने भी थंबनेल भी तैयार कर लिया है और आप लोगों को पढ़ाने के लिए यह देखिए सीपी सीटी परिक्षा में पूछे जाने वाले महत पूर्ण प्रशन पार्ट वन तो इस प्रकार से यह जो थंबनेल आपको देख रहा है इस प्रकार के वीडियो पार्ट वन पार्ट टू पार्ट त्री जितने भी पुराने कॉस्चन से उसके आंसर है उबजेक्टिव है उन्हें सभी की तैयारी अब इसके माध्यम सम यहां पर को जिस प्रकार का पेपर आ रहा है सीपीशी जिसमें सुरुआत में इस प्रकार से कॉस्चन और आंसर लेखे रहे हैं कोई मायनेस मार्किंग इसमें नहीं रहती है निमनी लिखेत में तो कौन से ग्राफिकल पैकेज है अब चार कॉस्चन दिए चार ऑप्सन दि तियारी करने के लिए असटा है व्योन दोनों देता है चेखता है नगे को मोक टेस्ट की देरी आपको नहीं करेंगे और अगर आपने फॉर्म भर दिया है तो आप पेड आनलाइन मौक टेश्ट वाला भी भाग ले सकते हैं जोगो 660 रुपेस की फीस है तो पेड ऑनलाइन मौक टेश्ट भी आप ले सकते हैं तो आपका काम भई सबसे पहले एक काम यह करना है आपको कि आपको तयारी कर लेना है बिना तैयारी के आप इसका फॉर्म ना भर है अधर्वाइज आपका 660 रुपे बिना मतलब का चला जाएगा क्योंकि बिना तैयारी के आपका यह निकलना निकालना इस एक्जाम को बड़ा उसके लो जाता है टाइपिंग की प्रेक्टेस बहुत अच्छे से कर लो टाइपिंग प्रेक्टेस के साथ जो कॉम्पेटिशन जो आपका सीप वाला रहता है उसकी तैयारी दौनों की तैयारी हैं आपकी इस चैनल से करवाएंगे अगर आप अभी नए हैं और आपने आप पहली बार देख रहे हैं इस चैनल पर आए हैं तो बहुत चैनल को सब्सक्राइब कर लेना आगे आने वाले वीडियो में आपको बहुत कुछ कंटेंड सीपी सीटी और टाइपिंग से रिलेटेड मिलने वाला है